हाय दोस्तों, आप सभी को jack and jill चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज की यात्रा है Madikeri के एक ऐतिहासिक स्थल के दर्शन की। इसे Gaddige या राजा का मकबरे भी कहा जाता है। राजा का मकबरा 19वीं सदी का एक लोकप्रिय स्मारक है। दक्षिण भारत में Karnataka State के Kodagu dist. में ही यह Madikeri नामक खूबसूरत hill station है। यहाँ केवल एक छोटी सी पार्किंग की सुविधा है। Madikeri में एक पहाड़ी की चोटी पर बना है यह राजा का मकबरा। आपको प्रवेश करने के लिए एक टिकट खरीदना पड़ेगा। यह है राजा के मकबरे का मुख्य द्वार। पहाड़ी की चोटी पर बने इस उद्यान के मध्य में राजा का मकबरा स्थित करते हैं। यहाँ मुख्य रूप से देखें तो तीन भवन है। इसे Gaddige के नाम से भी जाना जाता है। Madikeri में राजा का मकबरा एक प्रमुख आकर्षण है। इसे 19वीं शताब्दी में बनाया गया था। Madikeri के निकट महादेव पेट में राजा की समाधि स्थित है। महादेव पेट Madikeri शहर से लगभग डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह एक बहुत ही ऐतिहासिक जगह है। राजा का मकबरा Kodagu किंग्स का अंतिम विश्राम स्थल है। Kodagu किंग्स ने 200 से अधिक वर्षों तक इस क्षेत्र पर शासन किया था। हलेरी राजा दोड्डवीर राजेंद्र ने इस क्षेत्र का नाम महादेव पेट रखा था और उन्होंने अपनी मृत पत्नी महादेवी अम्मा के लिए एक भव्य मकबरे की योजना भी बनाई। महादेवी अम्मा दोड्डवीर राजेंद्र महाराज की दूसरी पत्नी थी। यह कंसेप्ट प्रसिद्ध ताजमहल से प्रेरित होकर बनाया था। यहाँ मुख्य रूप से तीन कब्रें हैं। बीच वाला सबसे बड़ा मकबरा है। पर्यटकों के लिए केवल बीच वाले मकबरे में ही प्रवेश की अनुमति है। मकबरे के अंदर एकदम सन्नाटा सा माहौल है। इस मकबरे को वर्ष 1809 में चालू किया गया था। इसे हलेरी राजा दोड्डवीर राजेंद्रा ने अपनी प्यारी पत्नी महादेवी अम्मा के लिए बनाया था। दोड्डवीर राजेंद्र महाराज ने उल्लेख किया था कि उनकी मृत्यु के बाद उन्हें रानी के बगल में दफनाया जाना चाहिए।
उसी वर्ष उनकी मृत्यु हो गई जब मकबरा बनाया गया था। इस मकबरे में दफन है राजा और रानी। निर्माण कार्य उनके भाई लिंग राजेंद्र ने पूरा किया था। शिवलिंग के साथ भारत में यह एकमात्र मकबरा है। भगवान शिव को समाधि के अंदर रखा और पूजा जाता है। इस स्थान अच्छी तरह से बनाया रखा है। यह मकबरा वास्तुकला की इंडो सरसेनिक शैली में बनाया गया है। इंडो सरसेनिक 19वीं शताब्दी की एक बहुत सी लोकप्रिय स्थापत्य शैली है। इंडो सरसेनिक वास्तुकला हिंदू वास्तुकला और इस्लामी वास्तुकला का मिश्रित रूप भी है। मैसूर पैलेस देखे तो इंडो सरसेनिक वास्तुकला का सबसे सुंदर उदाहरण है। यह हॉल बहुत ही सुंदर बनाया गया है। इस हॉल में कई साज सज्जा की गई है। यह यहाँ का सबसे बड़ा मकबरा है। यह यहाँ की दूसरी छोटी कब्र है। यह मकबरा लिंग राजेंद्र और उनकी प्यारी पत्नी के लिए बनवाया गया था। इस मकबरे के अंदर पर्यटकों को जाने की अनुमति नहीं है, लॉकडाउन है। लिंग राजेंद्र दोड्डवीर राजेंद्र महाराज के भाई थे। इसका निर्माण उनके पुत्र चिक्कवीर राजेंद्र ने वर्ष 1820 में करवाया था। इंडो सरसनिक वास्तुकला के सुंदर डिजाइन यहाँ देखे जा सकते हैं। यहाँ की देखे ये गिटकियाँ पत्थरों की बनी है। पत्थर पर कई चित्र भी है। ये विंडो बाहर कांसे से बने हैं। बुर्ज से सजा है ये मकबरा। आमतौर पर देखें तो बुर्ज ज़्यादातर मुस्लिम वास्तुकला में देखे जाते हैं। इस मकबरे के शीर्ष में चारों ओर नंदी की मूर्तियां भी देखी जा सकती है। बुर्ज के शीर्ष पीतल धातु से ढके हुए हैं। ये रुद्रप्पा की समाधि है, वीर राजेंद्र के गुरु। वर्ष 1834 में निर्मित है। ये लिंगायत शासकों के सबसे सम्मानित गुरुओं में से एक थे। यह एक छोटा सा मकबरा है। इस मकबरे के अंदर पर्यटकों को जाने की अनुमति नहीं है।
यहाँ दो अन्य छोटे मकबरे हैं, इस बगीचे के दूसरी ओर स्थित करते हैं। यह Madikeri राजाओं के दो प्रतिष्ठित सैन्य अधिकारियों का मकबरा है। इनमें से एक बिद्दंडा बोपू का मकबरा है और दूसरा उनके पुत्र बिद्दंडा सोमैया का। ये दोनों टीपू सुल्तान के खिलाफ युद्ध में लड़ने वाले वीर सैनिक थे। उन्हीं के सम्मान में यह बनाया गया था। राजा का मकबरा एक छोटे से बगीचे से घिरा हुआ है। इस मकबरे का हॉल ही में जीर्णोद्धार किया गया है। यहाँ भीड़ बहुत कम है। एक बहुत ही शांत जगह। इतिहास प्रेमियों के लिए ये एक आदर्श स्थान है। ये हिंदू राजाओं के लिए भारत में एकमात्र मकबरा है। इस बगीचे से Madikeri शहर को आप देख सकते हैं। यह coorg में एक प्रमुख आकर्षण है। यह स्मारक इस्लामी और हिंदू स्थापत्य शैली का एक प्रभावशाली मिश्रण भी है। अच्छा दोस्तों, आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कीजिए। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक स्टे सेफ, बाय।